हमारे दोनों मेन क्यारेक्टर का break up हो जाता है और अब उनके पार्टनर्स किसी और के साथ हैं उन्होंने एक दूसरे को help करने का decide किया और उनके पार्टनर जिनके साथ थे उनके साथ हो affair करना start कर देते हैं ताकि उनकी relationship तूट जाए अब क्या इसमें हो successful हो पाएंगे यह हम आज के हमारी मूवी आई वांट यू बैक ये 2022 की एक हॉलिवूड रोमेंटिक मूवी हम देखने वाले हैं अगर आपको विडियो अच्छा लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट शरू कर दीजेगा बिन अगसदरी के मूवी स्टार्ट होती हैं और हम मेन चैरेक्टर एमा को नौवा के साथ देखते हैं नौवा उसका क्या रखने के लिए कह रहा था है उसका नाव पिटर और अपनी गल्फेंड एना के साथ एक बडडी पार्टी मों आया हुआ था एना के फ्रेंड़ के साथ अट बहुत बार यह च्छा है यानि कि उसे कह रही थी कि शायद उसका फिटर के साथ बहुत ही अच्छा हो जाएगा और को इस बात से बहुत ज़्यादा बुरा लगता है तो रोने लग जाती है और फाइनलि उसने उसे पताई दिया पैरलल में एमा नोवा से बुछ थी कि तुम मेरे साथ ब क्यों रही थी कि तुम्हें हर एक चीज़ बहुत ही सेफ लगती है वो कोई नया अडवेंचर नहीं करते अलगला जगा पर नहीं जाते पीटर सब चीज़ों में अपनी सेफटी ढूंडता है जो आना को अच्छा लगता नहीं अपने पैशन को पर्शू करकर एक्टरेस बनन आती है और इस वज़े से उन्हें बहुत बुरा लगता है अगली दिन वह अपने अपने ऑफिस में कर और उनके ऑफिसे एक ही बिल्डिंग में थे पीटर की कंपनी ओल एज होम बनवाती थी और किस तरीके से इसकी कंपनी ऑपरेट करती है पीटर को अच्छा नहीं लगत इस वज़े से इंस्टाग्राम देख रहा था एना का अब दूसरा बॉइफ्रेंड है यह देखकर वो डिस्टब हो जाता है और मीटिंग से चला गया एक डेंटिस के यहाँ पर काम करती थी वहाँ पर एक लड़की प्रेसेस लगवाने के लिए थी उसका बॉइफ्रेंड कहती कि कोईसी रंस मेरा भी अभी अभी ब्रेक अब हो पिटर गहता है कि इसके बारे में हम बात कर सकते हैं दोनों अपने अपने रिलेशन्शिप को लेकर डिसकस करते हैं इस तरहीं से स्टेंजर होकर बात करना है जरा ऑकवर्ड हो गया था वो दोनों निकलने लग गए पर पिटर कहता है कि हम दोनों को कुछ करना चाहिए तो दोनों केरियो के करने के लिए चलेगे पिटर कहता है कि कुछी दिनों में हमारे पार्टनर्स को लगेगा कितना जादा हमें मिस कर रहे हैं और हमारे पास वो वापस आ जाएंगे एमा से रहा नहीं जाता और नोवा को call करने वाली थी पर पीटर उसे रोक लेता है पीटर कहता है कि हम एक डील कर सकते हैं जब भी हमें लगे कि हमारे एक्सेल से हमें बात करनी है तो मैं एक दुसरे को call कर लेंगे इसे हमारा दिल भी हलका हो जाएगा ये बात फिर उन्होंने ने डिसाइड कर लिए फिर से एमा को नोवा की याद आई थी तो इसी वज़े से पीटर के साव तो मूवी देखने के लिए आके उसे मूवी देखती देखते भी बहुत ही साइड लगने लग जाता है वो पीटर से कहती है मुझे लगा था कि नोवा मेरा एरोप्लेन सेफटी परसन है पीटर कहता है कि यह क्या होता है एमा कहती की बचपन में मैं हमेशा सोचा करती थी कि अगर प्लेन में कोई प्रॉलम हो जाए तो मेरे पार्टनर को पहले में मास्क पहनाओंगे और फिर खुद का खयाल पीटर उसे कहता है कि तो बहुत ही इल्लोजिकल है तुम्हें पहले खुद की सेफटी देखनी चाहिए और उसके बाद तुम किसी और को हेल्प कर सकती हो एमा कहती कि पहले उसे मास देना एक बहुत ही रोमांटिक जेश्चेर है नेक्स डी उन्हें अपने एक्सेस के प्र बहुत ही अच्छा लग रहा है अगर हम लोग उनका ब्रेक अप करवा दे तो लोग फिर से हमारे पास वापस आजाएंगे इस पर उन्होंने बहुत सारा डिस्केशन किया और एमा को आइड़ा आता है कि अनी का अब जो वाइफ्रेंड है उसका नाम में लोगन वो जाकर उसे रिजा सकती है जब लोगन के अफेर के बारे में आना को पता चलेगा तो पिटर के पास वापस आजाएगी पिटर कहता है कि मैं भी नोवा की गल्फेंड जीनी के साथ अफेर कर सकता हो एमा कहती कि नोवा तुमसे बहुत एंड़सम है जीनी उसे जोड़कर तुमारे पीचे नहीं लगेगी पिटर को इससे बुरा लग रहा था पर एमा उसे कहती है कि तुम भी उतने जादा बुरे नहीं हो तुमारे साथ अगर कोई आत्मे एक दो साल रिलेशनशिप में रहे तुमसे भी वो प्यार कर सकता है वो फिर उसे आड़ा देती है कि वो नोवा का करना चाहती हूं मैं भी स्कूल में बहुत सारे प्लेस किया करती थी लोगन को उसका इंतुजियसम देखकर बहुत ही अच्छा लगता है उसने कहा कि मैं भी एक एक्टर हूं और आजकल यहाँ पर प्ले डारिक कर रहा हूं पीटर भी नोवा की जीम में जाता है उसे फ्रे पर उस सिर्फ अपने लाइफ में कुछ फिगर आउट नहीं कर पा रही थी प्लेग के लिए हल्प करते करते एमा का यहाँ पर एक चोटा सा फ्रेंड बना इसका नाम दा मार्क थोड़ी दर में यहाँ पर एनी भी आके और लोगन का अटेंशन लेने के लिए एमा उसे हल् पर इस तरह कैसे एमा लोगन के साथ करते थी यह अच्छा नहीं लगता चाम में ओर पीटर फीर से मिलते हैं एमा कहीती कि एनATT्या और लोगन को देख कर एससा दो लगता एक और कि और किसी में मुमेंट मर एक दूसरे के साथ बड़ा जगडा भी कर सकते उनका जँन नहीं पाई इसी वज़े से हमेशा यहाँ पर ही स्ट्रक रहेगी दोनों मिलकर उनके एक्सेस को ब्रेक करने का बहुत ट्राय करते हैं एमा भी लोगन के साथ फ्लर्ट करती है और पिटर नोग का अच्छा फ्रेंड बनने का ट्राय करता है लोगन को जो बुक्स अच्छी मान जाता है अपने प्ले से एमा बाहर निकली तो वहाँ पर मार्क अपने फादर का वेट कर रहा था वो कहता है कि शायद मेरे फादर मुझे पिक अप करना भूल गए एमा कहती है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकती हूं कार में मार्क एमा की सिगरे हम बड़े लोग हमेशा प्रिटेंड करते हैं कि हमें सब कुछ पता है हमने सब कुछ विगर आउट कर लिया पर इसा कवे भी होता नहीं है तुम्हें अपने फादर से खुल कर बात करनी चाहिए शायद सब कुछ ठीक हो जाए नोवा पिटर को उसकी गल्रेंड की पाई श आप जाना चाहिए एक दिन एमा और पिटर जब एक साथ थे तो एक ओल्ड एडी गिरने वाली थी और पिटर ने उन्हें बचा लिया एमा देख सकती थी कि पिटर को और लोग बहुत यह अच्छे लगते थे पिटर कहता है कि मझे ओल्ड लोगों के लिए बहुत यह अच सुनकर बहुत अच्छा लगता है रात में एमा जब प्ले के लिए आई तो लोगों से कहता है कि एक लड़की यहाँ पर परफॉर्म नहीं कर पाए तो उसके जगा पर तुम परफॉर्म कर सकती हो एमा को तो इसके बारे में कुछ नॉलिज नहीं था पर फिर भी वो ट्रा कर रही है इस कौल की वज़े से वह बहत ही सैड हो गई थी प्ले में भी उसका बहुत ही सैड था उसका पर बहुत ही अच्छा होता है पफॉर्म धेखकर लोगों नो से इंप्रेस्ट हो गया था एमा उसे कहीत है कि हम ऐनी को भी साथ लेकर जाएंगे क्लब में पीटर और लटकियों से मिले यह लटकिया चाती थी कि उनके साथ घर पर चले अब शब कुछ पीटर के प्राइण के अक्कोरडिंग चल रहा था नोख को भी फोर्स करता है कि वो भी लटकियों के साथ घर चले एमा एनी और लोगन सब डिरिंग करने के लिए एमा गयती कि मैं तुम दोनों से बहुत या अट्रेक्टेड हो तुम दोनों को बेड में में जॉइन करना चाहते हो लोगन कहता है कि पहले मैंने ये सब experience किया है और एनी भी बता रही थी कि उसे भी कुछ experience करना है इसी वज़ लड़के को उस लड़की ने अभी अभी डम किया था इसके बाद सब लोग मिलकर हाई हो जाते हैं उपर से पूल में जम करने लगे और बहुत सारी crazy चीज़े को करने लग जाते हैं पीटर फाइनली अपने fierce को छोड़ देता है उसने पूल में जम मार दी यह सब करकर उसे crazy लगता है इस तरीके के adventure और parties उसने life में बहुत बार किये और अब फिर से सब repeat नहीं करना चाहता है फाइनली अपनी life में settle होने के लिए अब वो ready हो चुका था उसे शादी करने थी और settle होना था और रेलाइस करता है कि जीनी उसके लिए perfect है और अब वो उसे propose करने वाला में थी वो एमा से कहता है कि तुम अब भी अपने career वर focus कर सकती हो जिस तरीके से एमा पीटर वर बिल्यू करती है वैसे पीटर भी एमा बर बहुत बिल्यू करता था यह देखकर एमा को बहुत अच्छा लगता है इसके बाद school का play बहुत successful हो और माक को लगा कि अब वो एम और लोगन ने डिसाड़ गया था एक दूसरे के साथ वो इंटिमेट होंगे और इसी वज़े से वो घर पर आते हैं पीटर प्लान मनाता है कि नोवा के बेडरू में जाकर वो प्रोटेक्शन चुपा कर आएगा जीनी यह सब देखीगी और से लगेगा कि नोवा उस पर च चुप जाता है नोवा आज सब कुछ प्लान कर रहा था और जीनी को प्रोपोस कर देता है वो गयता है कि तुम्हारे बिना में मेरी लाइफ इमेजिन नहीं कर सकता जीनी को यह सब बहुत ही फास लग रहा था पर फिर भी हो मान जाती है वो दोनों फिर इंटिमेट होने ल लेता था एनी को रियलाइज होता है कि पीटर उसके लिए सही था इस तरीकी के एक्सपरिमेंट वो नहीं करना चाहती थी यही बात कहे कर वहां से चली जाती है थोड़ी दिर में मोके का फायदा उठाकर पीटर वहां से चला जाता है रात में एमा और पीटर दोनों फिर स उसे कहती कि मुझे मेरी गलती पता चल गी है और उसने से सौरी का वह दोनों फिर से एक साथ थे अगली दिन वह एमा से मिलने के लिए आता है एमा और बेटन विकेंड में एक शोग देखने के लिए जाने वाले थे तो इसके बारे में वो पीटर से पूछती है पीटर कहत हो वैसे परफेक्ट हो अगर तुम लाइफ में सेफ रहना चाहते हो कोई रिस्क नहीं लेना चाहते है तो यही ठीक रहेगा एमा को पीटर के लिए फिलिंग्स आ गई थे इस वाजे से उसे बहुत ही बुरा लग रहा था अब वो डिसाइड करती है कि लाइफ में उसे लाइफ में लगता है कि मुझे वह हमेशा लगता रहता है उसे नोवा की वेडिंग के बारें बताती है तो लोगन ने उसे कहा कि तुम्हें उस वेडिंग में जाना चाहिए अगर तुम उसके सामने जाकर